बहुत बहुत धन्यवाद श्री जितेनर सिंग जी, श्री देवबरत साइक्या जी, श्री गौरव गोगोई जी, श्रीमती पवित्रा साइक्या जी, मंच पर उपस्थित तमाम कॉंग्रेस के नेतागर्ण, यूद्ध कॉंग्रेस, महिला कॉंग्रेस, आपके भी सारे नेतागर्णों को, यहाँ पर बहुत स्वागत और बहुत धन्यवाद कि आप इस मीटिंग में आ जाए हैं। देखिए, जब मैं पहली बार यहाँ प्रचार के लिए आई, तो कुछ मेरे मुद्दे दिये गए थे, मुझे की इन मुद्दों पर बात करनी है। तो सबसे पहले ये नारा लिखा था, जोई आई अखुम। तो मैंने किसी से पूछा, इसका मतलब क्या है। और मुझे बताया गया कि इसका मतलब है आसाम माता की जय, जो हमारी माता है, हमारी धर्ती है, उसकी जय। यहां की ब्रह्मपुत्र नदी की जय, यहां के पर्वतों की जय, यहां की फसलों की जय, चाए बगानों की जय, यहां के घमोसा की जय, तमूल पान की जय, यहां के बीवूत्योहार की जय, यहां की जन जातियों की जय, खेतों में काम करते हुए किसानों की जय, असम की सभी भाषाओं की जय, सभी महापुर्शों की जय, श्रीमंत शंकर देव जी की जय, सती जोयमती हेमचंद्र बरुवा जी, श्रीमंत गोपाल देव जी की धर्ती की जय, विकास पुरुष श्री हितेश्वर साइक्या जी की जय, और स्वर्गिय अतरुन गोगोई जी की जय, हम जब जय कहते हैं, तो हम आपकी संस्कृती, आपकी धर्ती, आपके अस्तित्व, आपकी अस्मिता की जय करते हैं, चाहे कोई भी नेता कहीं से भी आए, वो यहां आकर पहले आपकी संस्कृती की बारे में बात करता है, पिछली बार जब मैं यहां आई चाए के बगान में जाने का मौका मिला मैं अपनी बेहनों से मिली जो चाए के बगान में मजदूरी करती है चाए के श्रमिक है उनके साथ बैठने का मौका मिला बातचीत हुई बहुत चीजें पता चली मुझे मुझे पता चला कि अगर एक दिन की दिहारी नहीं मिलती तो एक ना एक सदस्य परिवार में भूका सोता है मुझे पता चला कि कई सालों से उनकी उमीद रही है कि उनकी दिहारी बढ़े लेकिन आज तक बढ़ी नहीं है और अगर बढ़ी तो सिर्ष चुनाओ से थोड़े दिनों पहले एक तम मात्रा में बढ़ी उनके साथ बैठ कर ये बहुत सपष्ट हुआ कि असम की जो संस्कृती है आपकी जो असमिता है उसकी रखवाली वही महिलाएं थी जिनसे मैं बात कर रही थी वही बहने थी यहाँ उपस्तित जितनी भी मेरी बहने है ये संस्कृती जो है इसकी रखवाली आप करते है चाहे कहीं से भी कोई भी नेता आए वो ये बात ठीक तरे से समझ नहीं सकता क्योंकि आपका जीवन आप जीते है उसकी सचाई आप जानते है इस धर्ती ने आपको क्या दिया आपकी पहचान दी वो आप समझते हैं मैं जब वापस घर गई बताया गया कि फिर से असा माना है चुनाव प्रचार के लिए तो मैंने सोचा कि मैं देखती हूँ कि दूसरी पार्टी के नेता क्या कह रहे हैं क्योंकि चुनाव है जानना बहुत जरूरी है कि वो कौन से मुद्दे उठाते हैं कल मैंने प्रधान मंत्री जी का भाशन देखा और उस भाशन में प्रधान मंत्री जी ने बहुत गंभीरता के साथ दुख भरी आँखों से कहा कि असम की जनता आप से मैं कुछ बात करना चाहता हूँ मेरा दिल बहुत दुखी है तो मैंने सोता नजाने क्या बात करने जा रहे हैं क्या कहेंगे हो सकता है कि कोई बड़ी विकास की बात हो या कुछ ऐसी चीज हो गई हो जिससे असम की जनता को दुख है तो प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं कि उन्हें भी दुख है आगे बोले तो मैं हैरान हो गई प्रधान मंत्री जी ने एक 22 साल की लड़की के ट्वीट का जिकर किया और इस ट्वीट के जिकर में उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी ने एक बहुत बड़ा शड्यंत्र रचा है और वो शड्यंत्र ये है कि दुनिया से चाय समाप्त हो जाएगी अब आप मुझे बताईए इस दुनिया से चाय कभी कोई समाप्त कर सकता है चाय ने तो सबसे बड़े बड़े सामराज्यों को भी गुलाम बना दिया आज आप इंग्रेंड जाते हैं तो वहाँ भी चाय मिलती है पीने के लिए क्या कॉंग्रेस पार्टी ऐसी साजिश रच सकती थी फिर प्रधान मंत्री जी ने एक और चीज बोली उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी की सोशल मीडिया में दो गलत फोटो लगी और उससे उन्हें बहुत दुख हुआ मेरे मन में ये बात आई कि ये प्रधान मंत्री जी जिनको दो गलत फोटो एक गलत ट्वीट से इतना दुख हो रहा है जब यहां पे बाड़ आई तो उनको दुख क्यों नहीं हुआ तब वो आपके सामने आकर अपना दुख उन्होंने व्यक्त क्यों नहीं किया जब यहां पे का कांदोलन हुआ जब असाम जल रहा था तब उनको दुख क्यों नहीं हुआ क्या वो चाए के बगानों में गए हैं क्या मेरी बेहनों से मिले हैं मेरी बेहनों के हाथ देखे हैं उन्होंने जिनकी उंगलियां घिसी हुई हैं सक्त हो चुकी हैं जिनके चाले पढ़ते हैं क्योंकि रोज हर रोज घंटों के लिए चाय की पत्तियां चुनती है क्या उन्होंने देखा है क्या उन्हों उनको तब दुख नहीं हुआ जब आपकी दिहारी बढ़ाई नहीं गई जब उन्होंने खोकले वादे किये जब पिछले चुनाव में यहां आकर कहा कि सारे तीन सो रुपए की आपको दिहारी देंगे क्या पाँच सालों में उनको दुख नहीं हुआ कि वो दिहारी नहीं बढ़ी क्या उनको इस बात पर दुख नहीं है कि आपके बच्चों को भूका सोना पड़ता है क्योंकि आपको सई धंग की दिहारी नहीं मिल रही है तो देखिए राजनीती के लिए बड़े बड़े नेता भी अभी नेता बन सकते है का का अंदोलन हुआ गौहाटी में Film Fair Award का कारिकरम रखा गया था आपको याद होगा शायद Film Fair का Award हमारे प्रधान मंत्री जी को ही मिलना चाहिए क्योंकि जब आप दुख में होते हैं जब आप संगर्ष करते हैं जब आप संकट में होते हैं तब उनके आसू नहीं बहते जब चुनाव आता है तब उन्हें दुख होता है आपकी समस्याओं पर और जब चुनाव चले जाता है तो जो वादे आप से किये वो खोकले पड़ते हैं उनको पूरा नहीं किया जाता 2016 में आप से बहुत बड़े वादे किये गए थे 25 लाक नौक्रियों का वादा था नौजवानों के लिए उज्यूल बहेशे बनाने का क्या आपको वो नौक्रिया मिली वो रोजगार मिला जाती भाटी और भेटी की रक्षा करेंगे कहा था असम अकॉर्ड में जो खंड छे है उसे कॉंग्रिस ने कॉंग्रिस ने बनाया था ताकि आपकी संस्कृती की सुरक्षा हो क्या उसको लागू किया गया 2016 में भाजपा ने कहा था कि हम का को लागू नहीं करेंगे लेकिन सरकार में आते ही का को लागू किया चाहे बगानों में तमाम वादे किये थे कि जो टी ट्राइब्स है उनको एक अलग दर्जा मिलेगा कि आपकी दिहारी बढ़ाई जाएगी आपकी लिए सुविधाएं बनेंगी लेकिन जिन बहनों से मैं मिली थी उन्होंने मुझे बताया कि न चिकित्सा की सुविधा है न टॉइलेट की सुविधा है न दिहारी बढ़ाई गई है कोई सुविधा नहीं है उपर से इस सरकार ने आपको महिंगाई से मारा है मैं एक और महिला के घर गई वहाँ गैस सिलिंडर पड़ा था लेकिन वो चूले पे अपनी चाय बना रही थी तो जब मैंने पूछा कि क्या हुआ गैस सिलिंडर उन्होंने कहा खाली है उसको भरवाने के पैसे नहीं है क्योंकि आज गैस सिलिंडर आप सो रुपे का है आप से ये वादा किया गया था कि आपके मुख्यमंत्री असमिया होंगे आप से वादा किया था कि आपके जो असम के मुख्यमंत्री है वो मजबूती से आपकी सरकार चलाएंगे क्या मिला आपको आपको दो-दो मुख्य मंत्री मिले और सिर्फ दो-दो मुख्य मंत्री नहीं उनकी सरकार असम से नहीं दिल्ली से चलती है रिमोट कंट्रोल की सरकार है दिल्ली में बैठे हुए नेताओं के पर्मिशन के बिना यहां पर कुछ लागू नहीं होता कुछ आगे नहीं बढ़ता यहां तक की असाम गण परिशद को भी उन्होंने दिल्ली गण परिशद बना दिया है यहां के हाथी को एक भीगी बिल्ली बनाके छोड़ दिया है आप देखिए कि दिल्ली के दवाव से पाँच सालों के लिए यह सरकार चली है आपके मुख्यमंत्री को दुर्बल बनाया गया है और आज आपके सामने आकर एक नई बड़ी घुशना की पहले दो दो मुख्यमंत्री दिये अब कहते हैं कि दो दो इंजन की सरकार बनेगी डबल इंजन की सरकार कौन बचाएगा असम को इन से दो इंजन की सरकार नजाने कहां से किसको कहां से इंधन मिलेगी कौन सा इंजन चलेगा कौन सा नहीं चलेगा और दोनों इंजनों की चाबी कहां से होगी असम को ना दो मुख्य मंत्री चाहिए ना दो इंजन की सरकार चाहिए अपनी पहचान चाहिए अपना अस्तित्व चाहिए प्रधान मंत्री जी ने ये भी कहा कि कॉंग्रेस पार्टी ने असम का अपमान किया है और जो सदकारे कॉंग्रिस की चली, उन्होंने असम की जनता को अपमानित किया, हित तेश्वर साइकिया जी जैसे महापुरुष, तरुन गुगोई जैसे समर्पित देश भक्त नेता, को ये कहते हुए, प्रधान मंत्री जी को क्या शरम नहीं आई, कि उन्होंने असम की असमिता को बिगाड़ा की असम का अपमान किया, कॉंग्रिस इन नेताओं के कंड कंड में थी, इन नेताओं ने अपने जीवन असम के लिए समर्पित किये, दिन रात आपके विकास के लिए काम किया, और इनकी सरकारों के बारे में इस तरह की बाते करते हुए क्या असम का अपमान नहीं है इन नेताओं ने आज जीवन असम के विकास के लिए काम किया उनके गुजर जाने के बाद इस तरह की बाते करना क्या सब यह है क्या प्रधान मंत्री जी को शोभा देता है यहाँ उत्तर प्रधेश के मुख्य मंत्री जी भी आए उन्होंने भी एक बहुत बड़ी बात कही उन्होंने कहा कि श्रीमंत संकर देव जी के श्रीमंद संकरदेव जी आवर्जन के खिलाफ थे अब आप बताईए श्रीमंद संकरदेव जी पांच सौ साल पहले जीवित थे क्या उनके समय आवर्जन था? घुस बैटी थे तो इस तरह की चीज़ें क्या दिखाती है? कि ये नेता यहां आते हैं चुनाओं के समय आपकी संस्कृती आपकी अस्मिता की बात करते हैं यहां से चले जाते हैं आपकी संस्कृती को भूल जाते हैं उसको ना समझते हैं ना समझना चाहते हैं आपकी समस्याओं को भूल जाते हैं और पीछे मुड़कर नहीं देखते हैं नहीं तो पात सालों में आपकी इंती समस्याय हुई हैं, ये लोग क्यों नहीं आए, यहां आकर आपसे बात क्यों नहीं की, बलकि अपने नाम पर बड़े बड़े स्टेडियम इन्हों ने बनाए, दुनिया का सबसे बड़ा स्पॉर्ट स्टेडियम, उसका नाम प्रधान मंत्री जी का नाम दिया, और यहां पर असमिया विद्वान, डॉक्टर बानी कांथ काकती का नाम एक शम्शान को दिया, तो आप सोच सकते हैं कि कौन आपकी संस्कृति का अपमान कर रहा है और किसने आपकी संस्कृति की लड़ाई लड़ी है, असम के लोग ये कभी नहीं भूल सकते कि जब वो अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ रहे थे, जब का के खिलाफ अंदोलन हो रहा था, तो एक पी भाजपा के नेता ने उनके साथ सहनु भूति नहीं दिखाई, उनकी बातों को सुन्दे भी नहीं आए, जब असम की एक महान विभूति लोग प्रियर गोपीनाद बॉर्डोलाई जी के नाम पर सरकारी पैसों से बना हुआ एरपॉर्ट, प्रधान मंत्री जी के उद्योग पती दोस्तों को बेचा जा सकता है, तो आप बताईए, असम के अस्तित्व को बचाया कैसे जा रहा है, आपकी संपती, जिसमें आपकी महनत लगी है, जिसे आपके माता पिताओं ने बनाया, उसको बेच डाला, काजी रंगा के पास एक एलिफंट रिजर्व है, वहां से लगी जमीन भी, इनके उद्योगपती दोस्तों को बेची जा रही थी, A.S.E.B. को प्राइविट करने की योजना है, नोगाओं में भाजपा ने अपने खरबपती मित्र को, किसानों की जमीन चीन कर देने की कोशिश की, जब आसम के लोगों ने अंदोलन किया, तब महिलाओं को पीता गया, एक गर्ब वदी महिलाओं को भी मारा गया, उसको पीता गया, और किसानों के जेल में डाला गया, यहाँ पे जब मेरा हेलिकॉप्टर उत्रा, O.N.G.C. के मैदान में उत्रा, उपर गेट पे लिखा था, आसाम, एसेट, O.N.G.C. इसका क्या मतलब है? आसाम की संपत्ती है उसे O.N.G.C. किसी नेता की संपत्ती नहीं है, किसी पार्टी की संपत्ती नहीं है, किसी सरकार की संपत्ती नहीं है, आप की संपत्ती है, आप की संपत्ती है, आसाम की संपत्ती है, और आज उसको भी प्राइविट करने की योजना चल रही है क्या ये असम की संपती को बचाने का काम हो रहा है आपको याद होगा कि भाजपा सरकार ने अपने खरपती मित्रों को जमीन देने का भी ओर्डिनेंस निका रहा था उस ओर्डिनेंस में लिखा था कि कोई पर्मिशन, कोई क्लियरंस, कोई लाइसन्स की ज़रूरत नहीं होगी एक तरफ कॉंग्रेस की सरकार ने आपको भूमी अधिकरन का कानून दिया छटी अनुसूची देकर आपकी जमीनों को सुरक्षित रखा दूसरी तरफ एक के बाद एक, एक के बाद एक आपकी संपत्ती भाजप्पा सरकार के उद्योग पती मित्रों को बेची जा रही है और लूट का आलम देखिए सिर्फ आपकी जमीन नहीं, सिर्फ आपके उद्योग नहीं लेकिन आपके चिडिया घरों से जनवर भी बेच डाले है आपके चिडिया घरों से दो ब्लैक पैंथर इनके उद्योग पती मित्र के बेटे के पास जमनगर भेजी जा रही है कुछ नहीं छोड़ाया है इन लोगों ने अभी इनकी लिस्ट बहुत लंबी है अभी तो आपकी ओईल फील्स भी बिकेंगी नुमाली गड़ की रिफाइनरी भी है उसे भी बेचा जा रहा है एक तरफ का जैसा कानून महंगाई दूसरी तरफ इनके खरबपती दोस्त जो उनको लूट की अजाज़त है जब यहां पे काका विरोध हुआ था तब शुबिन गर्ग जी ने एक गीत गाया था भाज़पपा से कहा था पॉलिटिक्स नो कौरिबे बंदू लेकिन भाज़पपा ने क्या किया पॉलिटेक्स ही पॉलिटेक्स ही पॉलिटेक्स विकास नहीं किया आपकी मदद नहीं की आपकी सुनवाई नहीं की आपके संगर्शों में शमिल नहीं हुए बाड़ाई आपको आपकी सहायता नहीं की सिर्फ पॉलिटिक्स की और आज भी आपके सामने आकर सिर्फ पॉलिटिक्स कर रहे हैं Aasam के लोगों के साथ बहुत बद्रधो का हुआ है मैं यहां राजियती के लिए नहीं कह रही हूं मेरी बेहने हैं आपकी तरह मैं भी मां हूँ मैं भी अपने बच्चों के भविश्य के लिए अच्छी चीज़े चाहती हूँ मैं जानती हूँ आप काम करते हैं आप कमाते हैं किसके लिए कमाते हैं आप अपने बच्चों को पढ़ाते हैं किसके लिए पढ़ाते हैं ताकि एक दिन रोजगार मिले उनका भविश्य मजबूत बने आगे बढ़ें ताकि जो संघर्ष आपने अपने जीवन में देखे हैं उन संघर्षों से आपके बच्चे स्वतंत्र हो उन्हें उनका सामना नहीं करना पड़े हर माँ यहीं चाहती है लेकिन आज आपके बच्चों के साथ क्या हो रहा है हर छटा बच्चा जिसने बच्चा की हुई है बेरोजगार है हर दसमा एमे बेरोजगार है आपने कमाया मैनद से उसे पढ़ाया और आज उसके लिए सरकार ने रोजगार नहीं दिया तीन लाग सरकारी पद खाली है खाली है भरी जा सकते है तीन लाख नौक्रियां दी जा सकती हैं सरकार नहीं दे रही है 40 लाख बेरोजगार बच्चे हैं असाम में 25 लाख नौक्रियों का वादा था क्या दिया तमाम नौजवान बेरोजगार खड़े हुए हैं इंतजार में हैं कि कोई हमारी मदद करे भरतियों में घोटाले SI स्कैम PNRD स्कैम लाखों बच्चों के भविश्यों इसमें खराब हुए मैं UP में काम करती हूँ हर रोज अनुभव होता है हर दूसरे तीसरे दिन मैं नौजवानों से बात करती हूँ कोई कहता है हमने इंतिहान दिया हमारा सेलेक्शन हुआ छे सालों से हम इंतिजार कर रहे है भरतियों में घोटाला है जहां जहां भाजप्पा की सरकार है घोटाला ही घोटाला है आपके युवा दिल्ली, मुंबरी बैंगलोर में जाते हैं काम के लिए वहां जाकर जब भाजप्पा की विचारदारा के लोगों से मिलते हैं उन्हें अपमानित किया जाता है उनका सम्मान नहीं होता उनको असम में रोजगार मिलना चाहिए उनका हक है सम्मान उनका हक है उनको बाहर जाने की जरूरत भी नहीं होनी चाहिए अस्त्रम के नौजवानों को किसी की चंदा की जरूरत नहीं है की चुनाव आने वाला है चुनाव से पहले दो विलर दे दिये लिजी आपके लिए सरकार दो विलर दे रही है चंदा की जरूरत नहीं है अपना आत्म विश्वास अपने आत्म सम्मान के लिए उसे नौजवान काम करता है उसे अपना आत्मसम्मान चाहिए इसी तरह से टी ट्राइब्स के साथ कितना धोका हुआ दिहारी तो छोड़िए जमीन के पट्टे का वादा किया था जमीन के पट्टे मिले ट्राइब का दर्दा मिला नहीं मिला चुनाओ के बाद कोई आया आपसे पूछने आपकी स्थिती है जो है किसी को समझ में भी आई अगर आते समझते और शायद उनके दिल में कुछ आपके लिए द्रया होती लेकिन पाथ सालों में कुछ नहीं किया अब भाजपा आदिवासियों की जमीन छीनने वाले बिल लेकर आई है उनके रहन सहन को नश्च कर रही है कॉंग्रेस की सरकार में 15 प्रतिशत ग्रोथ था आज 6 प्रतिशत है नीतिया योग ने खुद कहा है उनकी रिपॉर्ट ने कि असम में गरीबी बढ़ रही है किसानों, छोटे उद्योगों, महिलाओं को मदद करने के लिए कुछ नहीं किया आपके हद करदा उद्योग मूंगा सिल्क को बरबाद कर दिया है असम में घमोसा भी गुजराच से आ रहा है ये घमोसा भी आपके यहां नहीं बन रहा है आज पेट्रोल, दीजल, रसोई गैस, खाने का समान सब का दाम बढ़ गया है छोटे छोटे बच्चों के लिए खाने को नहीं है गैस सिलिंडर खाली पड़े है आपके अपने बच्चों के लिए जो सपने हैं वो कैसे पूरे होंगे आज मैं चुनाओ के लिए, चुनाओ के समय आई हूं लेकिन दिल से आप से एक बात कहना चाहती हूं देखिए आपकी संपत्ति, आपकी संस्कृति, आपकी ढरती आपकी उपलब्धियां आपकी हैं इनको सुरक्षित रखना आपकी जिम्मेदारी है नेता आएंगे जाएंगे भाशन देंगे बड़े बड़े वादे करेंगे उन वादों पर उनको ख़रा उतारना आपकी जिम्मेदारी है इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी ने एक अच्छी चीज की कई महीनों से अपने नेताओं को पूरे असम में भ्रह्मन कराया आप से संपर्क कराया आपकी समस्याओं के बारे में बातचीत की और उस बातचीत के अधार पर कॉंग्रेस पार्टी ने तैकिया कि अगर हमारी सरकार आएगी तो हम पाँच ऐसी चीजे करेंगे जिस से असम की जनता का फाइदा होगा अब ये खोकले वादे नहीं हैं ये वो वादे नहीं है जो इस मंच पे किये जाएंगे और उसके बाद भुलाए जाएंगे ये गैरंटी है कॉंग्रेस आपके लिए पांच गैरंटी लाई है ये पांच गैरंटी क्या है सबसे पहले तो चाहे के बगांट के श्रमिक पहनों और भाईयों के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी ने ये तैग किया है कि आपकी दिहारी 365 रुपे की होगी इसको करने के लिए एक पूरा एक पूरी स्टडी की गरी है ये नहीं है कि हम कह रहे हैं कि जो जो द्योग पती है जिनके चाहे बगान है वही देंगे नहीं हम इंतिजाम अलग से करेंगे ताकि जो वो देते हैं उसके साथ साथ जो सरकार देगी उसका जो कुल मिलाकर आपके पास मिलेगा वेतन वो तीन सो पैसट रुपए हर दोस होगा तो ये एक खोकला वादा नहीं है ये गैरंटी है इसी तरह से कांग्रेस कह रही है कि का का कानून किसी भी हालत में असम में लागून नहीं होगा तीसरा गैरंटी कि हर महीने 200 यूनिट बिजली आपको मुफ्त की मिलेगी इसका मतलब है कि आपको कम से कम 1200 रुपए की बचत एक महीने में आपकी हो जाएगी चौथा गैरंटी कि पाँच सालों में पाँच लाग नौकरियां सरकार दिलवाएगी हम 25 लाग नहीं कह रहे हैं हम वो कह रहे हैं जो हम कर पाएंगे हम भी यहां पे खड़े होकर बड़े बड़े आकड़े दे सकते थे आपको हम भी कह सकते थे 25 लाग 30 लाग की नौकरियां देंगे हम सच कह रहे हैं जो हम कर सकते हैं वही कह रहे हैं और आखरी गारिंटी मेरी बहने ध्यान से सुने समाज का बोज आप उठाती हैं चाए आप ग्रिहस्त हों चाए आप नौकरी करती हों चाए मज़दूरी करती हों लेकिन जो महिला करती है जो बार जाके मज़दूरी करती है जितनी वो महिला करती है जो उद्योग में काम करती है उतनी ही मेहनत घर में जो ग्रिहस्त महिला है वो करती है तो मैं अपनी बेहनों के लिए खास कहना चाहती हूँ कि ये जो पांचवी गैरैंटी है आपकी मैंनद की पहचान है आपके सम्मान के लिए आपके खातों में हर महीने दो हजार रुपे की डायरेक्ट का डायरेक्ट ट्रांसफर ढालने का कॉंग्रेस पार्टी की पांचवी guarantee है तो Congress party कह रही है कि हम आपकी संस्क्रिटी को बचाने के लिए आपकी सुरक्षा के लिए आपके भविशे को मजबूत करने के लिए काम करेंगे जिस तरह से हमने पहले किया हमारी सरकारों ने यहां का विकास कराया आपकी समस्याओं को समझते हुए आपके उत्थान के लिए काम किया उस तरह हमें करने का मौका दीजिए तो मैं खास तोर से आपसे कहने आई हूँ कि इस चुनाओं में आप ये देखिए कि आप किस को वोट दे रहे हैं आप एक ऐसी राजनीती को वोट दीजिए जो आपके भविश्य को मजबूत बनाएं तो यही कहते हुए मैं आपको बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ चुनाओं के दिन जब आप वोट डालने जाएंगे तो मेरी बातों को जरूर याद रखिए जरूर मन में रखिए यह वोट आपके लिए है आपके बच्चों के भविश्य के लिए है आपकी मजबूती के लिए है जाहंद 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 हमाला कि जुग आपके लिए है क्या है झाल झाल